क्या आप लोग भी प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं? जब आप प्रेगनेंसी प्लान करना शुरू करेंगे आपको बहुत सारी एडवाइस मिलेगी कि अभी आप प्लान कर रहे हैं तो ये खाना छोड़ दीजिए, आपको ये काम नहीं करना है, सीढ़ियाँ नहीं चढ़नी है, बहुत झर्क वाली जगह पे नहीं जाना है, भारी वजन नहीं आपको लेना है। दूसरा, जॉब करते हैं तो जॉब के लिए भी बोलते हैं कि आप जॉब छोड़ के घर पे बैठे ताकि स्ट्रेस लेवल कम हो, आपकी प्रेगनेंसी जल्दी रुकेगी। तो ये बहुत सारे लोग ऐसा कर रहे हैं कि अपनी जॉब तक छोड़ देते प्लान करने के लिए। तो यहाँ पर हम आपको आज गाइड करेंगे कि यदि आप प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं तो कौन से काम आपको छोड़ने चाहिए, यानी कि वहाँ पर जेन्युइन इतना आप छोड़ेंगे तो वहाँ पर आपकी एक क्वालिटी अच्छी रहेगी, इम्प्लांटेशन में कोई दिक्कत नहीं आएगी। कभी-कभी क्या होता है, पूरा महीना मेहनत करेंगे लेकिन लास्ट के चार पाँच दिन में आप ऐसी गलती कर देंगे जिससे आपकी रुकी हुई प्रेगनेंसी भी निकल सकती है। तो यहाँ पर उतने काम आपको छोड़ने हैं। और कभी-कभी आपको जो अननेसेसरी बोला जाएगा कि डाइट में इतने सारे रिस्ट्रिक्शन है, इतनी सारी चीज़ें हैं, वो क्या सच में आपको छोड़ने की ज़रूरत है? तो प्रॉपर आपको आज गाइडेंस मिलने वाला है, आखिरी तक जुड़े रहिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। अपनी फ्रेंड्स को जो जो प्लान करे उसको भेजिए ताकि उन लोगों को भी पता चले कि कितनी चीज़ें ज़रूरी है छोड़नी, कितनी चीज़ें ज़रूरी नहीं है, वो अपना रूटीन वहाँ पे फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आपको प्रेगनेंसी प्लान करनी है तो क्या-क्या छोड़ना चाहिए। देखो, हमने बहुत सारी जगह पर देखा है कि जो लोग प्लान करते हैं पूरी की पूरी लाइफस्टाइल बदलने की कोशिश करते हैं, यानी कि वो अपना पूरा का पूरा डाइट बदल देंगे, वो अपनी लाइफस्टाइल बदल देंगे। तो ऐसा करने से क्या जल्दी प्रेगनेंसी रुकेगी? जी नहीं। यदि आप अपनी जो नॉर्मल रूटीन आज की जो लाइफस्टाइल है उसको तुरंत बहुत ज़्यादा मात्रा में चेंज करेंगे तो वहाँ पे और हार्मोन बिगड़ेंगे और एक क्वालिटी बिगड़ेगी और नहीं रुकेगी आपकी प्रेगनेंसी। तो आपको बहुत सारे चेंजेस एक साथ नहीं करने हैं। डाइट में भी देखो, नॉर्मल डाइट आप ले सकते हैं, जैसे आप वहाँ पे दाल चावल सब्जी रोटी, आपके आसपास का जो भी स्टेपल डाइट है उसको चेंज नहीं करना। स्टेपल डाइट आप वहाँ पे कंटिन्यू रखें क्योंकि आपकी बॉडी, आपके हार्मोन उस डाइट के साथ सेट है, तो आपको अपना स्टेपल डाइट चेंज नहीं करना। लेकिन इतना याद रखिए कि आपका प्रोटीन इंटेक बढ़ना चाहिए, एक पोर्शन आपको प्रोटीन ले ज़्यादा लेना है। जैसे सुबह में आप स्प्राउट्स ले सकते हैं या एग ले सकते हैं या आप पनीर ले सकते हैं, पनीर की कोई भी आइटम ले सकते हैं, टोफू ले सकते हैं, या फिर वर्किंग वुमन है, टाइम नहीं मिलता है तो एक गिलास दूध के साथ एक चम्मच प्रोटीन पाउडर ले लीजिए। यानी कि एक पोर्शन आपको प्रोटीन बढ़ाना है, बाकी पूरे दिन में आप नॉर्मल रूटीन जो भी डाइट लेते हैं वो ले सकते हैं। दूसरा, एक दिन में एक बार आपको सीजनल फ्रूट ले लेना है। अब ऐसा नहीं कि पूरा एक मील है जो उसको आप फ्रूट के साथ रिप्लेस कर दो, ऐसा नहीं है। लेकिन आप नॉर्मल एक फ्रूट, आप एक सीजनल फ्रूट होता है वो एक दिन में एक बार ले लेंगे चलेगा। एक मुट्ठी भर ड्राई फ्रूट ले लेना है, एक दो काजू, एक दो बादाम, एक अखरोट, एक अंजीर, एक खजूर, एक मुट्ठी भर लेना, ज़्यादा मात्रा में नहीं लेना है। इतना सारा आप वहाँ पर ऐड करेंगे, जैसे प्रोटीन हो गया, एक फ्रूट हो गया और ड्राई फ्रूट हो गया। बाकी आप पूरा दिन का जो नॉर्मल रूटीन खाते हैं वो खा सकते हैं।
दूसरा ये बहुत ज़्यादा है कि शुगर बिल्कुल बंद कर देते आप प्लान कर रहे तो शुगर बिल्कुल बंद कर दो, बाहर का बिल्कुल बंद कर दो, जंक फ़ूड बिल्कुल नहीं खा सकते आप, जो फ्राइड फ्रूट रहते, यानी कि सब कुछ आपको बंद करा देते, घर की बनी चीज़ खा सकते, बाहर का कभी कुछ नहीं खाएँगे। क्या ज़रूरी है? बिल्कुल नहीं। शुगर यदि आप वेट लॉस करना चाहते हैं, यदि आपका वेट ज़्यादा है, आपके बीएमआई से ज़्यादा वेट है, तो ज़्यादा वेट के चलते आपको वहाँ पर इम्प्लांटेशन में दिक्कत हो सकती है। लेकिन यदि आपका नॉर्मल वेट है तो आपको शुगर अवॉइड करने की ज़रूरत नहीं, शुगर से प्रेगनेंसी नहीं रुकेगी ऐसा नहीं है। यदि वेट लॉस करना चाहते हैं तो आप वहाँ पे शुगर बंद कीजिए, शुगरी फूड बंद कीजिए। लेकिन यदि आप नॉर्मल वेट है, आपका कम वेट है तो आप शुगर खा सकते हैं। शुगर आप ज़्यादातर चाय में एक बार लेंगे, उससे ज़्यादा शुगर नहीं खाएंगे आप, तो शुगर ले सकते हैं। शुगर बिल्कुल बंद करने की ज़रूरत नहीं है। कभी कभी ऐसा होता है कि शुगर को गुड़ के साथ रिप्लेस करते हैं, शुगर बंद करके गुड़ लेंगे तो उससे भी कोई फ़ायदा नहीं है, आप शुगर एक बार दिन में ले सकते हैं। दूसरा जंक फूड का भी सेम है कि यदि वेट लॉस करना चाहते हैं तो जंक फूड अवॉइड कर सकते हैं। नॉर्मल वेट हो तो उसमें आप जंक फूड खा सकते हैं। वीक में या पंद्रह दिन में एक बार हम बाहर का कुछ खाएंगे, डेली तो कोई नहीं खाएगा। और यदि वेट लॉस करना चाहते हैं तो मंथ में एक बार, उसमें भी वहाँ पर आपको छुट्टी है। यानी कि ऐसा नहीं है कि प्रेगनेंसी प्लान करें तो सब कुछ आप बोर हो जाए आपकी लाइफ, क्योंकि ऑलरेडी स्ट्रेस तो रहता ही है प्रेगनेंसी नहीं रुकने का, टाइम पे दवाई लेना, रिलेशन रखना, सब पूछते रहते, वो स्ट्रेस अलग रहता है। फिर आप कभी बाहर का भी नहीं खाएंगे, कहीं जाएंगे नहीं, घर पे ही रहेंगे, तो उसमें और ज़्यादा वहाँ पर डिप्रेशन बढ़ेगा, और यदि डिप्रेशन बढ़ेगा तो वहाँ पर प्रेगनेंसी रुकने में और दिक्कत आएगी। तो कभी-कभी आप ये भी खा सकते हैं। आप अल्कोहल नहीं लेना है, स्मोकिंग नहीं करना है, टोबैको नहीं लेना है। और अल्कोहल में भी ऐसा है कि आपने पाँच छः महीने में एक बार कभी पार्टी में गए ले लिया तो उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। तो बिल्कुल सब चीज़ें बंद कर देने से जल्दी प्रेगनेंसी नहीं रुकने वाली। नॉर्मल रूटीन अपना रखिए, उसमें थोड़ा ऐड करना है, थोड़ा अवॉइड करना है, बाकी अपनी नॉर्मल लाइफ को आप स्टेबल रख सकते हैं, तो डिप्रेशन कम आएगा, जल्दी रुकेगी प्रेगनेंसी। जॉब का दूसरा, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि जॉब छोड़ दी है मैंने, ये प्रेगनेंसी प्लान अच्छे से उसके लिए, तो ये गलती कभी मत करना। पूरा दिन घर पे बैठ के बॉडी ही ऑब्जर्व करते रहेंगे, छोटे छोटे सिम्टम पे ज़्यादा ध्यान देंगे और ज़्यादा आपके हार्मोन बिगड़ेंगे। तो जॉब का जो स्ट्रेस रहता है वो पूरा अलग रहता है, ये इनफर्टिलिटी का स्ट्रेस पूरा अलग रहता है, तो उससे अच्छा जॉब का स्ट्रेस हो तो जॉब बंद नहीं करनी है। और यदि लास्ट के टाइम पे आप वहाँ पर थोड़ा सा बम्पी रोड पे धीरे धीरे ड्राइव करके जाएंगे तो उससे भी कोई दिक्कत नहीं, तो लास्ट के टाइम पे भी छुट्टी लेने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा आपके दिमाग में और कोई भी पर्टिकुलर चीज़ है कि मैं कर सकती हूँ या नहीं कर सकती, वो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। प्रेगनेंसी प्लानिंग में दिक्कत आ रही है तो होम्योपैथिक मेडिसिन स्टार्ट कर दीजिए, बहुत जल्दी से इम्प्लांटेशन हो जाता है। यदि ट्यूब बंद है तो बिना सर्जरी आईवीएफ के आप दो से तीन महीने में भी नेचुरल कंसीव कर सकते हैं।
एएमएच कम है, आईवीएफ डोनर के लिए बोला है तो उसकी बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। कम AMH point one point two में भी मेरे यहाँ इजीली नेचुरल pregnancy conceive हो जाती है। हस्बैंड की रिपोर्ट ख़राब हो तो भी आई यू आई आई करानी नहीं है। Within one to two month husband की रिपोर्ट भी ठीक हो जाती है। कम्युनिटी टैब में जाके फीडबैक्स आप देख सकते हैं कितने इजीली कितने अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। तो आप हमारी Telephonic appointment बुक करवा सकते हैं। उसके लिए WhatsApp नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहाँ जाके WhatsApp पर इतना ही कहना मुझे आपकी अपॉइंटमेंट चाहिए, आगे मेरी टीम आपको गाइड कर देगी। तो चलिए फ्रेंड, फिर जल्दी से मिलेंगे, तब तक के लिए स्टे हेल्दी स्टे हैप्पी, बाय।